Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो वीडियो बनाऊंगी वो मैं 2023 के ऊपर बनाऊंगी। काफ़ी दिन से सोच रही थी कि इस पर वीडियो बनाऊं, ठीक है। तो ये जो 2023 आ रहा है, सबसे पहले ट्विन फ्लेम के लिए कैसा रहेगा उसके ऊपर मैं ये वीडियो बनाऊंगी। और हर किसी की स्टेज अलग है, सबसे पहले इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। हर किसी के इशू ब्लॉकेज अलग हैं, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। सो कंपेयर ना करें अपनी जर्नी को किसी से भी, ठीक है। तो ये 2023 जो आ रहा है हर किसी के लिए चेंज लेकर ही आएगा, चाहे वो आप किसी भी स्टेज पर हो अपनी जर्नी में, ठीक है। तो 2023 जो है वो केतु का साल है। 2023 को अगर आप नंबर को ऐड करते हैं तो सेवन नंबर आता है और ये सेवन नंबर अगर किसी को प्रेजेंट करता है तो वो है केतु, ठीक है। आ, थोड़ा सा मैं पीछे ले जाऊंगी आप लोगों को। आप लोगों को याद होगा कि 2020 जब स्टार्ट हुआ था तो कोविड कितनी तेज़ी से फैल फैला था और वो साल था राहु का, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं राहु का क्या रूप होता है, मतलब अचानक से चीज़ें करता है और ऐसे चीज़ें करता है जिसको समझ पाना बहुत मुश्किल होता है। कोई अगर आपको डिसीज़ है तो उसको आप समझ नहीं पाएंगे। वैसे ही कोविड भी आया था जिसको लेकर हाहाकार मची हुई थी, मतलब ऐसा पेंडेमिक पहला कभी बहुत टाइम पहले हुआ होगा जो पूरे वर्ल्ड में लॉकडाउन लग गया था, ठीक है। तो इतना बुरा राहु का रूप होता है, आप लोग समझ सकते हैं ना। तो राहु एकदम से आपको कुछ भी दे रहा है, ठीक है, एकदम से आपको देगा और एकदम से आपसे छीन भी लेगा। अगर उसने मनी दिया है आपको तो वो ऐसे लॉस कराएगा आपको कि आप हैरान हो जाओगे, ठीक है। ईगो के साथ अगर आपने मनी को कमाया है या कहीं गलत जगह से लिया है तो वो गलत तरीके से आपके पास से चला जाएगा, ठीक है। राहु डिज़ायर है, गलत डिज़ायर में लेकर जाएगा, आपको चीज़ें रिवील नहीं होने देगा, हाइड रखेगा। तो जिनको नहीं पता है राहु कैसा होता है तो आप 2020 को देख सकते हैं राहु का क्या रूप होता है, ठीक है। और बहुत से लोगों की जो ट्विन फ्लेम जर्नी में है या स्पिरिचुअल हैं, उनकी अवेकनिंग 2020 में ही हुई थी। तो राहु ऐसा करके आपके साथ गलत करके आपको सही पाथ पे भी लेकर जाता है, मतलब सब आपको थ्री डी वर्ल्ड की चीज़ों से बिल्कुल डिटैच कर देगा, आपको लॉसेस कराएगा, तब जाकर आप अपने अंदर झांकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे बात आती है फिर केतु की, ठीक है। राहु प्रेजेंट करता है आपके माइंड को, आपके इल्यूज़न को रखेगा, आपको इल्यूज़न में रखेगा। हर चीज़ आपको आ, ऐसा लगेगा जो सच है वो झूठ है, जो झूठ है वो सच है, तो गलत चीज़ों के पीछे बहुत भागेंगे। तो राहु थोड़ा केतु से बहुत ही निगेटिव रिजल्ट देता है, बट केतु केतु जो होता है वो आपको एक सही मार्ग पे लेके जाता है, ठीक है। तो केतु राहु से अच्छा ग्रह होता है, बट ये आपकी कुंडली पे डिपेंड करता है कि इसकी क्या प्लेसमेंट है, इसकी महादशा चल रही है या नहीं चल रही है, अंतर्दशा में है या नहीं, क्योंकि ये जब आपको बैड रिजल्ट देते हैं ये तभी देते हैं जब इनकी महादशा या अंतर्दशा चल रही होती है। तो ये जो केतु का साल आ रहा है उन पर ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा जिन पर इसकी महादशा या अंतर्दशा चल रही है, ठीक है। और वैसे तो सभी के ऊपर पड़ेगा, और जो लोग बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं तो और उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी, ठीक है। और जो कार्मिक रिलेशनशिप में है, बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट अटैचमेंट है उनके बीच में, तो वहाँ डिटैचमेंट होगा, डिटैच्ड होंगे, निगेटिविटी से दूर होंगे, निगेटिविटी वहाँ सारी रिलीज़ होगी, ठीक है। कार्मिक रिलेशनशिप है वहाँ सारे ब्रेक होंगे। राहु जो है आपको कार्मिक रिलेशनशिप में लेके जाता है, केतु जो है वो आपको कार्मिक रिलेशनशिप से बाहर निकालता है। अगर आपकी शादी मान लीजिए किसी गलत पर्सन पर्सन से हो गई है और उस समय आपकी कुंडली में सेवेंथ हाउस में राहु या केतु है या शनि है और इनकी महादशा या अंतर्दशा आ जाती है, या ये गोचर में ही सेवेंथ हाउस या फिफ्थ हाउस में आ जाते हैं, तो पूरे चांसेस होते हैं आपके डाइवोर्स के। बट ये पूरी कुंडली एनालाइज करके ही पता चलता है कि ऐसे चांसेस हैं या नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ मैं ये 2023 के ऊपर ही वीडियो बना रही हूँ, जो कि सात नंबर केतु का है। तो ट्विन फ्लेम जो है, जो कार्मिक रिलेशनशिप में है, डीएम या डीएफ, या बहुत ही अटैचमेंट है, बिल्कुल स्पिरिचुअल पाथ में आगे बढ़ना नहीं चाहते हैं, ऐसे डीएम की स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी, डिटैचमेंट में आएंगे, निगेटिविटी से बाहर आएंगे और काफ़ी स्पिरिचुअल होंगे, ठीक है। जैसे डीएफ इस टाइम बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल है या डीएफ भी स्पिरिचुअल नहीं है या अवेकनिंग नहीं आई है, तो उनकी बहुत ही तेज़ी से अवेकनिंग आएगी, क्योंकि केतु स्पिरिचुअल पाथ में लेके जाता है, ठीक है। हिडन चीज़ों को सरफेस पर लाता है। आपके जो भी ट्रुथ डिवाइन मैस्कुलाइन के आगे अभी हाइड है, रिवील नहीं हुए हैं थर्ड पार्टी को लेकर, तो वो चीज़ें यहाँ पर रिवील होंगी। कार्मिक एनर्जी काफ़ी रिलीज़ होगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये केतु जो है एक बड़ा चेंज लेकर आएगा, स्पेशली ट्विन फ्लेम्स के लिए, क्योंकि ट्विन फ्लेम जो है स्पिरिचुअल होते हैं और ये जो केतु का साल है स्पिरिचुअल पाथ पे आगे बढ़ेंगे आप लोग, बहुत सारे आपके अंदर चेंजेस आएंगे, आपके पार्टनर के अंदर चेंजेस आएंगे। सोल मिशन के लिए आप दोनों रेडी हैं इस साल। बहुत सारे रियूनियन मुझे दिख रहे हैं, जिस तरीके की मुझे रोज़ चैनलिंग हो रही है, आप लोगों को मैं अपलोड भी कर रही हूँ, ठीक है। तो ये हंड्रेड परसेंट साइन है कि 2023 मैसिव रियूनियन आपका है ही, ठीक है। आपको रियूनियन तो मिलना ही है इस साल, क्योंकि ट्विन फ्लेम जो केतु है स्पिरिचुअल पार्टनर को भी शो करता है, स्पिरिचुअल रिलेशनशिप को भी शो करता है। इस टाइम आपको अगर हीलिंग की ज़रूरत है तो हीलिंग आपको ऐसे ऐसे पर्सन से मिलेगी जो आपको एक नए मार्ग पर लेके जाएंगे। आप देखोगे कि आप जैसे हो वैसे ही लोग आपसे अट्रैक्ट हो रहे हैं। आप स्पिरिचुअल हो, सामने वाला पर्सन भी स्पिरिचुअल हो रहा है, आपके फैमिली में भी लोग स्पिरिचुअल हो रहे हैं, ठीक है। तो केतु कोई चीज़ को छुपा कर नहीं रखता है, वो उस चीज़ को सरफेस पे लेके आता है। और राहु जो होता है वो चीज़ों को छुपाएगा, इल्यूज़न में रखेगा, आपको गलत डिज़ायर में ले जाएगा, गलत रिलेशनशिप में ले जाएगा। बट केतु हमेशा गलत रिलेशनशिप से बाहर निकालता है, आपको आ, एक अच्छे मार्ग पे लेके जाता है। अगर आपने अपना दिमाग, अपने मन, अपनी आत्मा को सही दिशा में लगाया तो ये केतु आपको एक ऊंचाई पर लेकर जाएगा, एक सही मार्ग पे लेके जाएगा, ठीक है। अगर आपके एट्थ हाउस में केतु है और इसका महादशा या अंतर्दशा चले तो आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन है ही, ठीक है, होना ही होना है। अगर सिक्स्थ हाउस में है तो आपकी इंट्यूटिव पावर, आपका बहुत ही ज़्यादा साइकिक एबिलिटीज़ काफ़ी बढ़ जाएगी यहाँ पर। अगर ट्वेल्थ हाउस में है तो ये मोक्ष का हाउस होता है, ठीक है, स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी का हाउस होता है, फॉरेन ट्रैवलिंग का हाउस होता है, लॉसेस का हाउस हाउस होता है, ठीक है। सब कॉन्शियस माइंड को शो करता है, वो भी हमारा ट्वेल्थ हाउस को ही रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये बेसिक सी नॉलेज है, ठीक है। आप लोगों की कुंडली में कहाँ केतु की प्लेसमेंट है, केतु की महादशा चल रही है या नहीं चल रही है, ये सब चीज़ें भी इम्पॉर्टेंट रखती हैं, ठीक है। तो हर किसी के लिए जर्नी अलग है और हर किसी पे इसका इफ़ेक्ट जो है अलग पड़ेगा। दूसरा, सत्रह जनवरी को शनि भी अपने ही राशि में आ रहे हैं, जो कि एक पॉजिटिव चेंज लेकर आएगा, पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आएगा। शनि भी न्याय के देवता हैं, हर किसी को जस्टिस मिलेगा, हर डिवाइन फेमिनाइन, डिवाइन मैस्कुलाइन को जस्टिस मिलेगा और कार्मिक पर्सन को भी जस्टिस मिलेगा, क्योंकि उसको निकलना ही है, ठीक है। जस्टिस का मतलब क्या है कि उसको जैसे ही उसका कार्मिक अकाउंट पूरा हो गया है तो न्याय का टाइम आ चुका है, अब उसको निकलना ही होगा और नहीं निकलेगी तो उसको फिर एक जो पनिशमेंट समझ लीजिए शनिदेव की तरफ से या ईश्वर की तरफ से जो मिलनी चाहिए वो मिलती ही मिलती है। चाहे वो नियम अगर ज़बरदस्ती कार्मिक रिलेशनशिप में रहते हैं तो उनको वहाँ पे भी बहुत बड़ा सोल शॉक, ठीक है, ट्रिगर जो हम अपनी ट्विन फ्लेम जर्नी में कहते हैं। और अगर ट्विन फ्लेम जर्नी के अलावा इसको देखा जाए तो इसको कहते हैं पनिशमेंट शनिदेव की तरफ से, ठीक है। तो हर किसी को जस्टिस मिलेगा ही मिलेगा आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो, क्योंकि शनि अब अपने ही हाउस में आ रहे हैं और अपने घर में हर कोई राजा होता है, ठीक है। तो अपने घर में रहकर कोई गलत नहीं करता, अपने घर की चीज़ों को कोई ख़राब करना नहीं चाहता है, पॉजिटिव रिजल्ट देना चाहता है, ठीक है। तो यहाँ पर शनि अपने ही घर में होंगे, बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। प्लस गुरु चेंज हो जाएंगे, गुरु मेष राशि में जाएंगे, जो कि वहाँ पहले से राहु प्रेजेंट है, ठीक है। तो गुरु और राहु का जो कंजक्शन है वो कहीं ना कहीं गुरु चंडाल योग कहलाता है। अगर ये आपके सेवेंथ हाउस में बन रहा है या आपके डीएम के सेवेंथ हाउस में बन रहा है या फिफ्थ हाउस में है या फर्स्ट हाउस में है या कहीं से भी एस्पेक्ट इसका सेवेंथ हाउस में पड़ रहा है, तो ये हंड्रेड परसेंट ऐसे लोगों का डाइवोर्स, ठीक है, ऐसे लोगों का सेपरेशन होना ही होना है, ठीक है। क्योंकि केतु जहाँ होता है उसके ठीक सेवेंथ हाउस में राहु होते हैं और राहु जहाँ होता है उसके ठीक सेवेंथ हाउस में केतु होते हैं। तो ठीक है, तो ये भी एक बड़ा चेंज लेकर आएगा ट्विन फ्लेम के लिए, जो अभी तक थर्ड पार्टी में स्टक हैं या थर्ड पार्टी से निकल नहीं पा रहे हैं, एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, तो यहाँ राहु केतु का एक मेजर रोल होगा, ठीक है। क्योंकि गुरु भी मेष राशि में आ रहे हैं, अपने मित्र की राशि में आ रहे हैं, मीन राशि में थे, खुद के ही घर में थे, उनका भी एक पॉजिटिव रिजल्ट था, अब मीन राशि में भी उनका पॉजिटिव रिजल्ट होगा। बट यहाँ से कार्मिक एनर्जी बहुत ज़्यादा रिलीज़ होंगी 2023 में, ठीक है। बहुत सारी निगेटिविटी रिलीज़ होने के बाद ये परमानेंट रियूनियन का साल रहेगा। आप लोग बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल होंगे और जो ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं भी हैं उसमें भी, उनमें भी आप देखेंगे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्पिरिचुअल हो रहे हैं, ठीक है। फिर से देखिए आप लोग कोविड की लहर चलने लगी है, ठीक है। तो यही हो सकता है कि ये चीज़ पीक पर आए, बट इसका परमानेंट सोल्यूशन मिले, ठीक है। क्योंकि राहु की महादशा में ये चीज़ें सरफेस हुई थी और कभी आ, सही हो रहा था, कभी गलत हो रहा था, तो कहीं ना कहीं गुरु आ, इस चीज़ को बैलेंस कर रहा था, क्योंकि पूरा ही राहु का साल था और थोड़ा-थोड़ा बीच में अगर बैलेंस आ रहा था या पॉजिटिविटी आ रही थी कि वैक्सीन आ गई है, तो पॉजिटिव ही रहिएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे ट्विन फ्लेम्स के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा। और जिनकी अवेकनिंग अभी हुई ही है, ठीक है। एक मेरे पास कमेंट आया था मैम कि आपने बोला सेपरेशन, तो क्या हमारा सेपरेशन हो जाएगा? देखिए, अगर आपका अभी सिर्फ और सिर्फ यूनियन हुआ है, आपको नहीं पता है ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में या पता चल गया है और आप अभी सिर्फ और सिर्फ यूनियन में आए हैं, तो ये हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि आपका सेपरेशन होगा। बट आप सेपरेशन के पीरियड में हो, काफ़ी लंबे समय से आप इनर वर्क कर रहे हो, काफ़ी हीलिंग आपको, आपने खुद को हील कर लिया है, बैलेंस कर लिया है और आपको जो चैनलिंग दी जा रही है वो मैच हो रही है, तो कहीं ना कहीं ये अब आपके लिए रीयूनियन का ही साल होगा, सोल पर्पस का साल होगा, सोल मिशन एक साथ आप दोनों लोग करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ा चेंज है, बहुत ही पॉजिटिव चेंज है आप सभी के लिए, ठीक है। तो ये बेसिक मैंने बताया, थोड़ा सा बेसिक प्रिडिक्शन दी है केतु के ऊपर, ठीक है। और कुछ भी अगर मुझे गाइडेंस आती है या चैनलिंग होती है उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी, बट आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।